Hello and welcome back to my channel guys. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन सुपर लीग 2023-24 सीजन से रिलेटेड ट्रांसफर अपडेट्स के बारे में। तो आप सभी को पता ही है कि जनवरी ट्रांसफर विंडो जल्द ही ओपन होने वाला है और आईएसएल के सारे ही टीमों की तरफ से काफ़ी सारे ट्रांसफर रिलेटेड अपडेट्स भी आना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी से डिटेल्स में शेयर करूंगा कि कौन से वो फॉरेनर खिलाड़ी हैं जो अभी फिलहाल आईएसएल के क्लब्स में ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्पेनिश डिफेंडर अल्बर्टो बोतिया के संपर्क में। तो दोस्तों अल्बर्टो बोतिया 34 वर्षीय स्पेनिश सेंटर बैक के खिलाड़ी है। तो दोस्तों अल्बर्टो बोतिया ने अपने फुटबॉलिंग करियर में सिवेला और barcelona जैसी टीमों के लिए खेला है। और जैसे कि खबर आ रहा है कि जनवरी ट्रांसफर विंडो में किसी आईएसएल के क्लब में ये साइन कर सकते हैं, ऐसा ही अभी फिलहाल का र्यूमर है। और उसके बाद आगे बढ़े और बात करें अगले खिलाड़ी के बारे में जो कि एक मिडफील्डर है। तो दोस्तों इनका नाम है फ्रान कार्निसियर और ऐसा खबर आ रहा है कि इस स्पेनिश मिडफील्डर के साथ किसी आईएसएल क्लब का बातचीत चल रहा है। तो दोस्तों फ्रान कार्निसियर मेनली एक मिडफील्डर है जो कि अटैकिंगली भी काफी अच्छा फुटबॉल खेलते हैं, जैसे कि खबर आ रहा है। तो फ्रान कार्निसियर का जरूरत किस टीम को है? अगर देखा जाए तो एफसी गोवा के midfielder Victor Rodriguez ACL injury के कारण पूरे सीजन से ही आउट हो चुके हैं और इसी के कारण मुझे ऐसा लगता है कि फ्रान कार्निसियर एफसी गोवा में जा सकते हैं। और अगर देखा जाए ये भी तो मोहन बगान सुपर जायंट्स को भी एक चाहिए एक फॉरेनर मिडफील्डर, जैसे कि खबर है, तो ये मोहन बगान एफसी के साथ भी लिंक्ड रह सकते हैं। और उसके बाद आगे बढ़े और बात करें स्ट्राइकर के बारे में जो कि ब्राजील से आते हैं। और दोस्तों अगर हम इस Brazilian स्ट्राइकर के बारे में बात करें तो इनका नाम है बर्गसन, जो कि अभी फिलहाल खेल रहे हैं जोर डीटी के लिए और इनका उम्र अभी फिलहाल है 32 वर्ष। और बर्गसन ने ब्राजील अंडर 20 टीम को भी रिप्रेजेंट किया है। और ऐसा खबर आ रहा है कि ईस्ट बंगाल एफसी बर्गसन को जनवरी ट्रांसफर विंडो में अपनी टीम में साइन करवाने की कोशिश कर रही है और समर ट्रांसफर विंडो 2023 में भी बर्गसन को ईस्ट बंगाल एफसी अपनी टीम में साइन करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन किसी कारणवश ये डील कंफर्म नहीं हो पाया और उसी के कारण जेवियर सिवेरियो को ईस्ट बंगाल एफसी ने साइन किया। लेकिन आप सभी को पता ही है कि जेवियर सिवेरियो को जनवरी ट्रांसफर विंडो में ईस्ट बंगाल एफसी रिलीज करने वाली है और उन्हीं के रिप्लेसमेंट में बर्गसन को ईस्ट बंगाल एफसी अपनी टीम में साइन करवाने की कोशिश कर रही है। और बर्गसन ईस्ट बंगाल एफसी के अलावा भी ऐसा खबर है कि किसी और क्लब में भी ज्वाइन कर सकते हैं। और जहां तक आप सभी को पता ही है कि northeast united FC को चाहिए एक प्रॉपर बॉक्स स्ट्राइकर, जो कि बर्गसन एक प्रॉपर बॉक्स स्ट्राइकर है, तो northeast united FC भी इनको अपनी टीम में साइन कर सकती है। तो आईएसएल के कौन से क्लब के साथ कंफर्मेशन इनका चल रहा है, बातचीत चल रहा है, ये अभी तक कोई भी ऑफिशियल सोर्स से पता नहीं चल पाया है। लेकिन दोस्तों अगर कुछ भी अपडेट आता है तो मैं आप सभी से ज़रूर डिटेल्स में शेयर कर दूंगा।
तो चलो दोस्तों, फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलो दोस्तों, अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।